असलाम वालेकूम गाईज, आज हम बना रहे हैं करेले वैज, देखिए हमने दो करेले लिए हैं, और ये प्याज, छोटी हैं तो चार ले ले लिए न, बढ़ी हैं तो तीन भी चलेंगी, थोड़ी चने की दाल, मिर्च, धनिया, हल्दी, नमक, थोड़ी हरी मिर्च, दो टमा करेला हमने काट लिया है यह ताजे करेले ही हम बनाएंगे ना सुखाना है ना इनको रखना है यह हरी मिर्च लंबी-लंबी काटनी है कि इस तरह से तामाटर काट लेंगे अ बहुत जायके के बनते हैं करेले बहुत पसंद है यहां सबको यह प्यास काट लेंगे हम थोड़ा सा अचार का मसाला लिया है मैंने खड़ा इसको शुरू करते हैं तेल ले लेंगे हम इसमें एक और यह करेले हम तलने हैं इनको अच्छी तरह से बलकि तलने कहें या डीप फ्राइब करना है इनको बहुत अच्छी तरीके से इनको फ्राइब कर लेना है यह देखे आप सबसे पहले करेले डाल दिये है मैंने और इनको अच्छे से प्राइब करेंगे इनका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा थोड़ी देर में यह देखे आप इस कलर के हो जाएंगे यह जब तक तलना है जब तक इनका कलर यह वाला जाए क्योंकि हमने बिल्कुल हरे करेले लिये हैं तो कड़वाहट जादा होती है यह चिप्स की तरह हो जाएंगे बिल्कुल प्रंच इस टाइम इसके उपर हम डाल देंगे प्याज प्याज डालने के बाद इनको अच्छे से चलाना है चलाते रहना है जैसे के हमारा मकसद रहता है जल्दी पकाने का हर चीज और जाएके की बनाने का यह भी बहुत जल्दी बन जाते हैं इसी के उपर यह मसाले डाल देंगे हम जो हमने निकाले थे और चने की डाल एक घंटा भी गो लेना है चने की डाल को यह थोड़ा टाइम लेती है गलने में इसलिए चने की डाल डालने के बाद यह मसाला जो हमने लिया था चार का अच्छे से इसको चलाना है मिक्स करना है इसको सभी मसालो को यह देखें आप इसमें हम पानी डालेंगे थोड़ा सा चने की डाल गल जाए इसलिए और यह प्यास भी साफ्ट हो जाएगी चने की डाल गल जाएगी इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर कोकर बंद कर देंगे यह देखो हमारी चने की डाल कल गई है और यह पक गए है अच्छी तरह से अब डाल देंगे टमाटर और हरी मिल्च यह देखें आप अगर कड़वापन लगे हम टेस्ट करने के बाद नीबू के दो टुकड़े डाल सकते हैं ना लगे तो ना भी डालें अगर कड़वापन लग रहा है तो डालें वैसे इंशालला आएगा नहीं कड़वाट और यह देखें आप बहुत जाइके के करेले यह तयार हो गए है गाइज इसको लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मुझे कमेंट मॉक्स में बताना यह आपको कैसे लगे खुश रहें अल्ला हाफिज